Hello everyone, my sweet home and decor channel पर आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। तो मेरे सारे फ्रेंड्स को नवरात्रि की ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो झटपट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ paankulfi. तो इसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है, चलिए इसे बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मिक्सर जार ले लिया है। इसमें मैंने 10 से 15 भिगोए हुए बादाम डाल लिए हैं और बादाम को मैंने छिलका निकाल लिया है। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़े से काजू, 10 से 15 काजू आप ले सकते हो। तो इन दोनों चीज़ों को मैं यहाँ पर मिक्सी से अच्छी तरीके से दरदरा होने तक पीस लूँगी। देखिए यहाँ पर मैंने पीस लिया है। तो ये दरदरा मिक्सचर हम साइड में रख लेंगे और उसी मिक्सी जार में मैं अब ले रही हूँ पान के पत्ते। तो ये मेरे पास प्लांट था पान का, तो उसी से मैंने पत्ते लिए हैं। तो जो इसके पीछे जो डंठल है मैं इसको तोड़कर और बचे हुए पत्तों को इसमें टुकड़े करके मिक्सी जार में डाल रही हूँ फ्रेंड्स। और देख लीजिए चार पांच पत्ते मैंने इसमें तोड़ के डाल लिए हैं। तो अब मैं इसमें हाफ टी स्पून सौंफ ऐड कर रही हूँ और इसको हम पीस के छान लेंगे। अगर आपको छानना नहीं है तो आप ऐसे भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो इसको पीसने के बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगी, तो यहाँ पर मैंने खजूर भिगो के रख लिए थे, ये ड्राई खजूर है और इनको भी मैं टुकड़ों में काट लूँगी। आप चाहे तो जो नॉर्मल वाले खजूर आते हैं, नरम वाले डेट्स, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो फ्रेंड्स। तो अब मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मलाई वाला दूध। तो ये मैंने पहले ही उबाला हुआ दूध था फ्रेंड्स, तो इसको मैं ऐड कर रही हूँ पैन में। तो ये हाफ लीटर के करीब दूध है और इसको हम अभी धीमी आंच पे चला लेंगे। एक उबाल आने तक हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो दूध हमारा यहाँ पर देखिए उबाल आने लगा है, तो साइड से भी हम इसको छुड़ा छुड़ा कर अच्छी तरीके से धीमी आंच पे उबाल लेंगे। तो अब मैं इसमें कंडेंस मिल्क ऐड कर रही हूँ। तो एक कप के करीब मैंने यहाँ पर कंडेंस मिल्क डाला है। तो दूध और कंडेंस मिल्क दोनों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करके धीमी आंच पे उबालते रहेंगे। और देखिए कितना सुंदर कलर आ चुका है मिल्क मेड डालने के बाद। और अब मैं इसमें जो बादाम और काजू हमने पाउडर किया था उसको भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा बाइट आता है हमारी कुल्फ़ी में, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको एकदम नरम पाउडर चाहिए तो वो भी आप कर सकते हो। तो अभी मैं इसमें जो खजूर हमने काटे थे वो भी ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स।
तो बादाम, काजू और खजूर तीनों का हमने जो ये दरदरा पाउडर बनवाया, बनाया था, वो भी हम इसमें ऐड कर रहे हैं। और इन सारी चीज़ों को भी हम धीमी आंच पे एक से दो मिनट तक उबाल लेंगे। तो इलायची पाउडर भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, हाफ़ टी स्पून। तो देखिए फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से यहाँ उबाल रहे हैं और अभी ये थोड़ा सा पतला है मिक्सचर, तो इसको और थोड़ी देर उबालना पड़ेगा। तो दो से तीन मिनट मैंने और उबाल लिया था। अभी देखिए चम्मच पे हमारे यहाँ पर दूध ऐसे गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, हम अब गैस को बंद कर लेंगे और साइड्स भी इसके अच्छी तरीके से छुड़ा लेंगे और इसको हम ठंडा कर लेंगे रूम टेम्परेचर पे। तो देखिए अभी धीरे धीरे हम इसको इस तरीके से चम्मच से चला चला कर ठंडा कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा गर्म रहता है अंदर से। तो अभी ये आधा ठंडा हो चुका है, तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ जो पान का जूस हमने, सौंफ और पान का जूस हमने जो निकाला था वो, और थोड़ा सा फूड कलर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर फूड कलर ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। बस मैंने इसको अच्छे से कलर आने के लिए इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है। तो देखिए अभी हम इसको थोड़ी देर मिक्स करेंगे तो कलर बहुत ही सुंदर लगने लगेगा। तो paankulfi का जो मिक्सचर है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है और थोड़ा ठंडा होगा तो हम इसको कुल्फ़ी मोल्ड्स में डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर कुल्फ़ी का मिक्सचर बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो मैं यहाँ पर डिस्पोजल ग्लासेस में इसको ऐड कर रही हूँ। तो आप चाहे तो इसे अपनी कुल्फ़ी मोल्ड्स में भी ऐड कर सकते हैं। तो डिस्पोजल ग्लासेस में भी ये बहुत ही बढ़िया बनकर आती है, इसका शेप बहुत ही सुंदर लगता है। तो बचा हुआ मिक्सचर मैं यहाँ पर कुल्फ़ी मोल्ड में ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स, देखिए। तो देखिए ग्लासेस भी हमारे बिल्कुल तैयार है फ्रीज़र में जाने के लिए। तो पाँच से छः घंटे के लिए आप इसको फ्रीज़र में रखिए और बढ़िया कुल्फ़ी बन के तैयार हो जाएगी। ठंडा ठंडा हमने इसको सर्व कर लिया है। देखिए पाँच से छः घंटे के बाद हमारी कुल्फ़ी एकदम बिल्कुल मलाईदार तैयार हो चुकी है। paankulfi आप भी ज़रूर इसको ट्राई करना फ्रेंड्स। इस फेस्टिवल सीज़न में बाहर से कुल्फ़ी मंगाने से अच्छा हम घर पे इसको झटपट से और आसानी से थोड़ी सी चीज़ों से बना सकते हैं। मलाईदार कुल्फ़ी, paankulfi बन के तैयार है। तो मैंने इसको यहाँ पे गार्निश किया है थोड़े से पिस्ता और टूटी फ्रूटी से।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो सारे फ्रेंड्स को एक और बार मेरी तरफ से हैप्पी नवरात्रि, हैप्पी दशहरा। और खाइए पिए, एंजॉय कीजिए अपने फैमिली के साथ और अपना ख्याल रखिए। Bye bye friends.